Chanakya समसामयिकी विशेष में आप सभी का स्वागत है। हमारा आज का विषय है सिंधु जल आयोग, जो कि सिंधु जल संधि से संबंधित है। हाल ही में ये चर्चा में है क्योंकि इससे संबंधित बैठक हुई है। आज का हमारा विषय हमने इसलिए चुना है क्योंकि हम इसके बारे में विस्तार से बात करना चाहेंगे आपसे कि ये सिंधु जल आयोग क्या है, सिंधु जल संधि क्या है, ये चर्चा में क्यों है, इसकी उपयोगिता क्या है, इसका भविष्य क्या है, आदि सारे विषयों पर हम बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं ये विषय चर्चा में क्यों है से। भारत और pakistan के बीच में हाल ही में सिंधु जल बंटवारे को लेकर जो संधि हुई थी उससे संबंधित आयोग की बैठक हुई है। इसमें पाकिस्तानी दल के सदस्य भारत आए और ये बैठक संपन्न हुई है। सालाना बैठक नहीं हो पा रही थी, वैसे सालाना होती भी नहीं है, लेकिन काफी अंतराल के बाद एक बैठक हुई है, इस वजह से ये चर्चा में है। इस बैठक में pakistan से जो दल आया था उसकी अगुवाई वहां के जल आयुक्त सैयद मेहर अली शाह ने की और भारतीय दल की अगुवाई प्रदीप कुमार सक्सेना ने की है। इससे पहले जो ये बैठक हुई थी वो अगस्त दो हज़ार अठारह में हुई थी। तो अब हम नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे कि सिंधु जल संधि है क्या, किससे संबंधित है। नाम से देखने से पता चलता है कि सिंधु जल संधि सिंधु नदी से संबंधित है, लेकिन ये छह नदियों से संबंधित संधि है जो कि भारत और pakistan के बीच में आज़ादी के बाद संपन्न हुई थी। भारत और pakistan की आज़ादी के बाद जल के बंटवारे को लेकर ये संधि हुई थी। उन्नीस सौ साठ में भारत और pakistan के बीच में नदियों का पानी बांटने को लेकर विवाद हो गया था और इसी विवाद के बाद इसको सुलझाने के बाद सिंधु जल संधि हुई थी। वर्ल्ड बैंक की मध्यस्थता से ये हुई थी। नौ साल के वार्तालाप के बाद उन्नीस सौ साठ में ये संपन्न हुई थी, उन्नीस सितंबर उन्नीस सौ साठ को कराची में इस पर हस्ताक्षर किए गए थे और इससे छह नदियों के पानी के बंटवारे की बात इसके जरिए की गई थी। छह नदियों का पानी बांटा गया था, तीन नदियों को pakistan के लिए रखा गया और तीन को भारत के लिए। समझौते में सिंधु घाटी के अंदर जो नदियां हैं उनको पूर्वी और पश्चिमी भागों की नदियों के रूप में बांटा गया। पूर्वी भागों की नदियों का पानी pakistan के हिस्से में आया और पश्चिमी भागों की नदियों का पानी भारत के हिस्से में आया। व्यास, रावी और सतलुज इनको पश्चिमी नदियां माना गया जो कि यहाँ पर बहती हैं। जैसे ये यहाँ व्यास है, सतलुज है और ये रावी है, इनका पूरा पानी भारत के हिस्से में आया। और जो पश्चिमी नदियां थी जिसमें indus यानी कि सिंधु नदी है, झेलम है और चेनाब है, इनका पानी pakistan के हिस्से में आया जो कि पश्चिमी नदियां मानी जाती हैं। जो नदियां pakistan के हिस्से में आई उसमें भारत इस नदियों के कुल पानी के बीस प्रतिशत पानी पर का उपयोग बीस प्रतिशत पानी का कर सकता है। भारत चाहे तो इन नदियों पर हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट लगा सकता है, लेकिन उसे run of the river project बनाने की अनुमति नहीं है। यानी कि भारत जो नदियां pakistan के हिस्से में है उन पर भारत हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट तो बना सकता है, लेकिन पानी को रोक नहीं सकता है। इसके साथ ही इस पानी का इस्तेमाल भारत खेती के लिए भी कर सकता है, यानी कि पश्चिमी नदियों के टोटल पानी में से बीस परसेंट का पानी हम इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी हम बात करेंगे इसके स्थायी सिंधु आयोग के बारे में, जो कि इस सिंधु नदी संधि से बना। इस स्लाइड में हम बात करेंगे स्थायी सिंधु आयोग के बारे में, जो कि इस संधि से संबंधित है। अगर किसी भी बाधा या समस्या के समाधान के लिए बैठक की जरूरत हो तो इसके लिए इसके गठन का प्रस्ताव था, बाद में इसे बनाया गया। दोनों देशों के कमिश्नर समय समय पर एक दूसरे से किसी भी तरह की प्रॉब्लम होने पर मीटिंग्स कर सकेंगे, इसलिए स्थायी सिंधु आयोग का गठन किया गया और यह व्यवस्था बनाएगी कि अगर आयोग समस्या का हल नहीं कर पाता है तो इस समस्याओं को फिर ऊपरी लेवल तक यानी कि ऊपरी प्रशासनिक लेवल पर समाधान किया जाएगा। इसके अलावा विवादों का हल ढूंढने के लिए और भी छोटे छोटे प्रावधान किए गए, जैसे कि एक तटस्थ विशेषज्ञ की मदद लेने का प्रावधान भी इसमें किया गया और इसके साथ ही कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में जाने का प्रावधान भी इसके साथ किया गया। तो ये मुद्दा हमेशा चर्चा में बना रहता है। कारण ये है कि भारत और pakistan के रिश्ते कभी नरम और कभी सख्त होते रहते हैं, डिपेंड करता है। जैसे कि पुलवामा अटैक हुआ था तो हमारे रिश्ते खराब हो गए, उसके बाद में जब अभी तीन सौ सत्तर कश्मीर से हटाया गया उसके बाद भी ये चर्चा का विषय बना हुआ था। तो इस वजह से ये अक्सर चर्चा में रहता है। ये इतना चर्चा में क्यों रहता है, इसकी इम्पोर्टेंस क्या है, हम इस स्लाइड में देखेंगे। pakistan के लिए सिंधु, चेनाब और झेलम नदियों को लाइफलाइन माना जाता है। ये pakistan की बहुत सारी ज़रूरतों को पूरा करता है। कहा जाता है कि ये तीन नदियां ना हो तो pakistan में अकाल जैसी स्थिति उत्पन्न हो सकती है। और चेनाब झेलम का उद्गम भारत में है, जबकि सिंधु का उद्गम चीन में पड़ता है। तो जिन दो नदियों का उद्गम स्थल भारत है, जो भारत के रास्ते pakistan में जाती हैं और pakistan उन पर इतना निर्भर है, इसलिए ये हॉट टॉपिक हमेशा बना रहता है। pakistan का जो दो तिहाई हिस्सा है वो सिंधु और उसकी सहायक नदियों से ही अपनी पानी की ज़रूरतें पूरी करता है। pakistan की ज़मीन की अगर बात करें तो दो पॉइंट छह करोड़ एकड़ ज़मीन की सिंचाई इन नदियों से की जाती है। ऐसे में अगर भारत पानी रोक ले तो pakistan के लिए बहुत बड़ी समस्या इससे बन सकती है। सिंधु जल समझौता भारत को इन नदियों के पानी में से चौदह लाख एकड़ ज़मीन की सिंचाई का अधिकार देता है, जिसके बारे में हम पूर्व स्लाइड में भी बात कर चुके हैं। यानी कि जिन नदियों पर pakistan की निर्भरता है उसका बीस परसेंट हम यूज़ करते हैं, उससे इतनी यानी कि चौदह लाख एकड़ सिंचाई का अधिकार भी हम रखते हैं।
इसके अलावा अगर हम बात करें भारत के संदर्भ में, तो भारत अभी जो नदियां pakistan के हिस्से में हैं, सिंधु, झेलम और चनाब, उनसे तीन हज़ार मेगावाट बिजली उत्पन्न करने वाले प्रोजेक्ट चलाता है, जबकि कहा जाता है कि इन नदियों से केवल इनमें से केवल सिंधु नदी से अगर हम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट इस पर लगाते हैं तो भारत को उन्नीस हज़ार मेगावाट बिजली मिल सकती है। उन्नीस सौ सतासी में भारत ने pakistan के विरोध के बाद झेलम नदी पर तुलबुल परियोजना का काम रोक दिया था। इससे ये पता चलता है कि हम जो परियोजनाएं बनाते हैं उन पर अक्सर विरोध करने पे हम काम भी रोक सकते हैं या रोक देते हैं। इसको लेकर pakistan में कई बाधाएं खड़ी की थी, जिसके बाद हमने काम रोक दिया था। वर्तमान में भी कई सारी योजनाएं हैं जिन पर भारत काम कर रहा है और pakistan को उन पर आपत्ति है। भारत के दो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट हैं, पकाल डल और लोअर कलनई, इन पर pakistan ने अपनी आपत्ति दर्ज कराई है। जम्मू कश्मीर में आर्टिकल तीन सौ सत्तर हटाने के बाद ये पहली बैठक है और ये बैठक दोनों ही देश काफ़ी समय से करने के लिए तैयार भी थे, लेकिन भारत का विचार था कि हम वर्चुअल मीटिंग कर लेते हैं। pakistan का कहना था कि नहीं, वर्चुअल नहीं, आमने सामने बैठकर ही बात इसके बारे में की जाएगी। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जब भी भारत किसी भी तरह की परियोजना शुरू करता है तो उसकी जिम्मेदारी ये है कि अपनी परियोजना के बारे में सामने वाले देश को सारी चीज़ें बता दे। भारत का जितनी भी परियोजनाओं पर pakistan विरोध कर रहा है उन पर भारत का ये कहना है कि हमने जो भी प्रोजेक्ट बनाए हैं उनके सारे तथ्य, सारी जानकारियां हमने संबंधित देश के साथ साझा कर ली है। अभी इनमें से कुछ परियोजनाएं जो भारत ने चलाई है, जिसमें कुछ परियोजनाएं लेह की हैं और कुछ कारगिल की हैं, अभी शुरू हुई हैं, इन पर भी pakistan को थोड़ी बहुत आपत्ति है। जैसे कि लेह में दुर्बुक श्योग, शांकू, निम्मू चिलिंग और रोंगडू, रतननाग, ये सारी बिजली की परियोजनाएं हैं जिन पर pakistan को आपत्ति है। इसके साथ ही कारगिल के अंदर हुंदेरमन और तमाशा प्रोजेक्ट को भारत ने मंजूरी दी है। इन सारी चीज़ों पर भी pakistan को थोड़ी बहुत आपत्ति है। तो अब हमें ये देखना है कि इस संधि का, इस आयोग का भविष्य क्या है, क्योंकि इसके भविष्य पर समय समय पर प्रश्न चिन्ह लगते रहे हैं। एक, जब भी भारत के अंदर सत्ता परिवर्तन होता है या pakistan में सत्ता परिवर्तन होता है, जब भी दोनों देशों के बीच में युद्ध होता है, कोई आतंकवादी हमला होता है, तब तब इस तरह की संधियों पर प्रश्न चिन्ह लग जाते हैं। तो इसका भविष्य क्या है? समझौते को तोड़ने का एक तरफा फैसला भारत नहीं ले सकता है, क्योंकि ये समझौता विश्व बैंक की मध्यस्थता से हुआ था। तो अगर भारत इस संधि को एक तरफ से तोड़ता है तो बहुत अधिक संभावना है कि pakistan वर्ल्ड बैंक में चला जाएगा।
इसके लिए जो उपाय है वो यही है कि हम इनमें आवश्यक बदलाव समय के अनुसार कर सकते हैं या इसके स्थान पर हम एक नया समझौता बना सकते हैं। इस तरह के समझौते विदेश नीति में कूटनीतिक साझेदारी का हिस्सा भी होता है और दो देशों के बीच में अच्छा संपर्क बनाने के लिए आवश्यक भी होता है। दो हज़ार बीस में भी भारत ने कोरोना संकट के बीच में मीटिंग की कोशिश की थी, जो कि मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, वर्चुअल मीटिंग की कोशिश की थी लेकिन वो नहीं हो पाई थी। उसके बाद ये वाली मीटिंग हुई है। तो ये मुद्दा तो बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि इन नदियों पर भारत की भी निर्भरता है और pakistan की भी निर्भरता है, लेकिन इस पर समय समय पर विवाद भी होते रहे हैं। तो आज के हमारे विषय से रिलेटेड हमने सारी बातें कर ली हैं। अब हम देखेंगे आज के प्रश्न को। आज का प्रश्न है, सिंधु जल संधि से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, यह संधि भारत और pakistan के मध्य उन्नीस सौ साठ में हुई थी। कथन दो, इस संधि के अनुसार चेनाब और झेलम का पानी भारत के हिस्से में रखा गया है। उपरोक्त में से असत्य कथन है। विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, विकल्प डी ना एक ना ही दो। कमेंट सेक्शन में आप सभी के जवाब का इंतजार रहेगा, आप अपने उत्तर अवश्य दीजिएगा। नेक्स्ट स्लाइड में हम देखेंगे पिछले वीडियो में पूछे गए प्रश्न को। पिछले वीडियो में पूछा गया था कि व्हीकल स्क्रैपेज ड्राफ्ट पॉलिसी से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए और आपको बताना था कि इसमें से असत्य कथन कौन सा है। ये दोनों ही कथन सत्य है। इसका उत्तर है ना एक ना ही दो। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं पर हम विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। हमारे इस वीडियो और हमारे अन्य वीडियो से संबंधित पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर जा सकते हैं, वहां पर आपको सारे पीडीएफ उपलब्ध मिलेंगे। और हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.